आज मैं कमर के दर्द के लिए जो इंटरवेंशन हम करते हैं, उसके बाद ली जाने वाली सावधानियाँ आप लोगों को बता रहा हूँ। तो इन सावधानियों का अपने को फॉलो करना, इन लोग इन सावधानियों के बारे में सोचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मरीज़ों के लिए, जिससे कि ये समस्याएँ बार बार नहीं हो और जो हमने दवा इंटरवेंशन के द्वारा दी है वो सही तरीके से आपको रिलीफ दे। तो उसके लिए एक तो आपको कम से कम तीन से सात दिन का रेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। रेस्ट के साथ में आप जब भी बिस्तर से उठते हैं तो दोनों हाथों का सपोर्ट लेके, करवट लेके उठें। सीधे उठने पे स्पाइन पे, रीढ़ की हड्डी पे जोर बहुत ज़्यादा आता है, जिससे अपने को बचना है। सीढ़ियाँ कम से कम चढ़ें, ज़्यादा सीढ़ियों का उपयोग कुछ दिन के लिए ना करें। दो तीन दिन के लिए जितना रेस्ट कर सकते हैं उतना अच्छा रहेगा। रेस्ट से मेरा मतलब ये नहीं है कि आप दिन भर बिस्तर पे आराम करें, पर कम से कम घर से बाहर ना निकलें। इसके अलावा आप ऊँची ऊंचाई वाली चेयर का उपयोग करें। जैसे जो ऊंचाई मैंने यूज़ की हुई है उतनी ऊंचाई कम से कम ज़रूरी है। आप सोफ़े पे अंदर घुस के ना बैठें, ज़मीन पे नीचे ना बैठें, इंडियन टॉयलेट का उपयोग ना करें, आलती पालती मार के ना बैठें और कोई भी बाइक का या कोई भी बम्पी राइड्स का अवॉइड करें। इसमें खाने पीने की प्रिकॉशन में अगर हम देखें तो मेनली अपन अचार और इमली वाली चीज़ों से, इमली की चटनी से और अचार से बचें। आप नींबू का सेवन कर सकते हैं हमारी तरफ से, नींबू में कोई बुराई नहीं है। ताज़ा दही का उपयोग किया जा सकता है। यही मरीजों के एक आम क्वेश्चन होते हैं कि हम खाने में क्या-क्या परहेज करें। दूसरा, एक वेजिटेरियन डाइट में प्रोटीन की बहुत कमी होती है, तो मेरी सभी लोगों से एक ही रिक्वेस्ट रहेगी कि एक अंकुरित दालों का, अंकुरित मूंग का, अंकुरित चीज़ों का उपयोग, चनों का उपयोग सबसे ज़्यादा बढ़ाया जाए डाइट में। आप नाश्ते के समय भी उनका उपयोग कर सकते हैं। तो एक प्रोटीन इंटेक बढ़ाना बहुत ज़रूरी चीज़ है। मिल्क प्रोडक्ट्स का उपयोग करना बहुत ज़रूरी चीज़ है। सन एक्सपोज़र प्रॉपर हो मॉर्निंग में, डायरेक्ट स्किन पे, स्किन सरफेस पे सनलाइट आपके पड़े मॉर्निंग की, तो उससे विटामिन डी का कन्वर्जन होता है, एक्टिव फॉर्म में आता है वो अल्ट्रावायलेट रेज से, जो कि सबसे प्रचुर मात्रा में होती है सुबह की लाइट में। तो सुबह सुबह सैर करना, वो भी सन एक्सपोज़र के साथ में बहुत ज़रूरी है। मिल्क का उपयोग बहुत ज़रूरी है। विटामिन डी, बी ट्वेल्व सारी चीज़ों की कमी पूरी करता है। तो मिल्क नहीं तो मिल्क प्रोडक्ट्स, जो मिल्क से एलर्जी अगर किसी को है तो वो कम से कम छाछ पिए, दही लें, बाकी और दूध से बनी हुई चीज़ों का उपयोग करें। इन्हीं सभी चीज़ों के साथ में जो एक्सरसाइज आपको एक बताई गई है कि अब पाँच दिन बाद, सात दिन बाद दर्द में आराम होने के बाद आपको एक्सरसाइज का उपयोग फॉलो करना है, तो एक्सरसाइज के वीडियो हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। अगर आपको कमर का इंटरवेंशन हुआ है तो कमर की एक्सरसाइज उसी वीडियो के आधार पे ज़रूर से फॉलो करें। एक्सरसाइज को एक अपना लाइफ का रूटीन बनाएं। सुबह शाम दोनों टाइम आप एक्सरसाइज कर सकते हैं। सुबह करें, कम से कम इनिशियली चालू करें, ग्रेजुअली इंक्रीज़ करें। किसी भी एक्सरसाइज में अगर आपका दर्द बढ़ता है तो वो पर्टिकुलर एक्सरसाइज आप बंद कर सकते हैं। अगली बार आप मेरे से मिलेंगे तब बता सकते हैं कि आपको क्या समस्या थी, पर सारी एक्सरसाइजेज बंद करें किसी एक दर्द के कारण तो वो ठीक नहीं।